Good morning class 4th. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका Science, आप भी अपनी Science की बुक निकालिए और इसमें देख लीजिए कि आपने आज क्या करना है, ठीक है। देखिए तो हम कर रहे थे progress check. Progress check में हम कर चुके हैं second part and now we are going to do third part. हम लोग कर रहे हैं अब third part. Give examples of each of the following. आपने, अ, दो दो एग्जाम्पल लिखने हैं जो आपको कुछ दिया हुआ है, देख लीजिए। फर्स्ट दिया है आपको two food stuffs which contain fats. दो ऐसे फूड लिखने हैं आपने जिनमें फैट्स पाया जाता है। Two methods to prevent malaria. दो ऐसे मेथड लिखने हैं जिससे मलेरिया से बचा जा सकता है। थर्ड है two diseases caused by microbes. Microbes से होने वाली डिजीजेस के नाम लिखने हैं आपने। Fourth number, two methods of preservation of food. Food को किस तरीके से थोड़े टाइम के लिए प्रिजर्व किया जा सकता है वो आपने लिखना है। कॉपी में देखिए, डेट डालिए सबसे पहले twentieth October two thousand twenty. Progress check. First है give examples of each of the following. First है आपके पास two food stuffs which contain fat. ऐसे दो फूड आइटम्स के नाम लिखिए जिनमें फैट्स पाया जाता है। B, two methods to prevent malaria. Malaria से बचने के कोई दो उपाय आपने लिखने हैं। सी है two methods of, two methods of preservation of food. Food को प्रिजर्व करने के दो मेथड्स। डी, प्रिजर्व होता है उसको, अ, सुरक्षित रखना, किस तरीके से खाने को, अ, थोड़े टाइम के लिए हम लोग प्रिजर्व कर सकते हैं, बचा सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं। डी है two diseases caused by microbes. Microbes से होने वाली किन्हीं दो बीमारियों के नाम आपने लिखने हैं, ठीक है। तो ये आपका काम है, आपने इसको कॉपी में करना है और लर्न करना है क्योंकि अब आपके पेपर स्टार्ट होने वाले हैं और जो भी आपका रिवीजन चल रहा है उसमें से कुछ ना कुछ आपका एग्जाम में ज़रूर आना है, तो आप उसको कर रहे हैं तो साथ ही साथ आप उसको लर्न भी करिए, ठीक है। तो आप करिए इसको कॉपी में।